Good morning friends, jobs and career में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज बात करने वाला हूँ IIT हैदराबाद के बारे में। तो आज जो RECRUITMENT आया है वो टोटली IIT से आया है और वो भी हैदराबाद IIT से आया है। और यहाँ पे Executive Engineer और जूनियर इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर और भी आधा बहुत सारे वैकेंसीज है। तो पूरा डिटेल्स यहाँ पे जानकारी मैं देने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिए। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल भी कर दीजिए, क्योंकि आपको डेली बेसिस JOB की इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देखते हैं आज के JOB के बारे में। तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, IIT मतलब Indian institution institute of technology, इसमें आपको JOB ऑफर कर रहा है, वो टोटली हैदराबाद में होगा। और यहाँ पे 24 वैकेंसीज है, जिसमें Executive Engineer मतलब इलेक्ट्रिकल ट्रेड में वन पोस्ट है, सीनियर टेक्निकल सुपरिंटेंडेंट के लिए वन पोस्ट है, जूनियर मेडिकल ऑफिसर के लिए वन पोस्ट है, जूनियर यहाँ पे देखिए फिजियोलॉजिकल के, के लिए वन पोस्ट है, जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए वन टू पोस्ट है, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए टू पोस्ट है, टेक्निकल सुपरिंटेंडेंट के लिए सेवन पोस्ट है, जूनियर टेक्निकल के लिए एट पोस्ट है एंड मल्टीटास्किंग असिस्टेंट के लिए आपको वन पोस्ट दिया गया है। तो कुल मिलाकर जो पोस्ट है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्वेंटी फोर वैकेंसीज हुए। परमानेंट JOB होगा गवर्नमेंट सेक्टर में। यहाँ पे आपको एज लिमिट जो होगा वो एग्जीक्यूटिव इंजीनियरिंग और सुपरिंटेंडेंट के लिए आपको 44 तक आपको एज लिमिट दिया गया है। साथ ही साथ मेडिकल ऑफिसर का भी forty four, forty, sorry, forty five और यहाँ पे जूनियर फिजियोलॉजी, फिजियोलॉजिकल यहाँ पे उसके लिए फोर्टी, फोर्टी ईयर्स और जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए थर्टी फाइव ईयर्स, इलेक्ट्रिकल के लिए थर्टी फाइव ईयर्स और टेक्निकल सुपरिंटेंडेंट के लिए फोर्टी ईयर्स, जूनियर टेक्नीशियन के लिए thirty five years, multitasking multi skill assistant के लिए थर्टी ईयर्स। तो यहाँ पे पूरा एज लिमिट दिया गया है। आप जिस एज लिमिट में आपका क्वालिफिकेशन मैच खाता है और एज लिमिट भी आपका मैच किया जाता है तभी आप उस पोस्ट में अप्लाई कर देना। यहाँ पे एग्जाम जो होगा वो रिटन टेस्ट और उसके साथ स्किल टेस्ट, उसके बाद इंटरव्यू, इस तीनों ट्रेड को आपको पास आउट होना है तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। पहले आप रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद स्किल टेस्ट होगा और देन इंटरव्यू होगा। और इसका चार्जेस देखिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको जनरल ओबीसी के लिए पे करना होगा और अदर्स कैटेगरीज के लिए कोई भी चार्जेस नहीं देना होगा। और मतलब अदर्स कैटेगरी मतलब S C S T O B C physical handicap, O B C के लिए हाँ फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा। S C S T physical handicap and womens के लिए कोई भी चार्जेस नहीं है। और सैलरी पैकेज अभी तक डिस्कस किया गया नहीं है। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन एक बार देख लीजिए। यहाँ पे देखिए एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल के लिए आपको इलेक्ट्रिकल ट्रेड में B A B tech complete करना होगा। साथ ही साथ आपको टेन ईयर्स का एक्सपीरियंस मांगा गया है। यहाँ पे थोड़ा सा एक्सपीरियंस भी आपको देना होगा। सीनियर टेक्नीशियन डिपार्टमेंट में आपको M E M tech pass out होना है, वो भी power electronics and power system control, यहाँ पे देखिए इंस्ट्रूमेंटेशन विथ एट ईयर्स का आपका एक्सपीरियंस मांगा गया है। जूनियर यहाँ पे देखिए मेडिकल ऑफिसर के लिए आपको M B B S pass out होना है फाइव फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स लेके, और सिक्स ईयर का आपका रेलिवेंट एक्सपीरियंस भी मांगा गया है थ्री ईयर्स के लेके। जूनियर यहाँ पे देखिए फिजियोलॉजिकल कंज्यूमर के लिए आपको मास्टर डिग्री होना चाहिए फिजियोलॉजिकल डिपार्टमेंट में, टू इयर्स का आपका रेलिवेंट एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। साथ ही साथ यहाँ पे जूनियर इंजीनियर के लिए आपको सिविल के लिए B A B tech civil engineering pass out होना है, तीन साल के लिए आपको एक्सपीरियंस मांगा गया है। जूनियर इंजीनियर के लिए आपको B A B tech electrical elect, electrical electronics and communication engineering में आपको पास आउट होना है थ्री इयर्स के लिए। यहाँ पे देखिए टेक्निकल सुपर यहाँ पे सुपरिंटेंडेंट के लिए आपको first class B A B tech pass out होना है। साथ ही साथ यहाँ पे computer science, electric engineer, mechanical engineer, telecommunication और यहाँ पे देखिए सिविल, बहुत सारे ट्रेड यहाँ पे दिया गया है। IT trade भी आप पास आउट हो तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे जो बड़ी बात है इस ट्रेड में अप्लाई करने के लिए आ, कोई भी ट्रेड यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ एटलीस्ट वन ईयर से थ्री इयर्स तक आपको एक्सपीरियंस चाहिए, मतलब सिर्फ वन ईयर एक्सपीरियंस हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मल्टी स्किल असिस्टेंट के लिए आपको फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए। साथ ही साथ आपको आईटीआई पास आउट होना है फर्स्ट क्लास डिग्री लेकर, वो भी इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेड में, तभी अप्लाई कर पाएंगे। तो ये था टोटली एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के बारे में। तो आप जल्द से जल्द अप्लाई कर दिए क्योंकि इलेवेंथ अक्टूबर से पहले आपको अप्लाई करना होगा। यहाँ पे एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन में क्लिक करना तो आ, इस पेज ओपन हो जाएगा। आप नोटिफिकेशन दिखाने से पहले मैं यही कहूँगा, अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन नहीं हुए तो जरूर ज्वाइन हो जाइए, यहाँ पे आपको बहुत सारे चीज़ सीखने को और देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको डेली बेसिस दो से तीन जॉब के वीडियोस यहाँ पे मिलते रहेंगे। साथ ही साथ आपको पार्ट टाइम जॉब भी यहाँ पे मैं डालता रहता हूँ, यहाँ पे आपको बहुत सारे चीज़ देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए जॉब और मतलब नोटिफिकेशन में क्लिक करना तो इस पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगा, कौन सा पोस्ट में कितना वैकेंसीज है, कितना सैलरीज मिलेगा वो भी यहाँ पे आपको दिया गया है। मैं आपको सैलरी बोल, बोला था कि नोटिफिकेशन में जाएंगे तब आपको सैलरी पैकेज डिटेल्स मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए हर कोई पोस्ट में सैलरी आपको डिटेल्स में दिया गया है, साथ ही साथ कितना वैकेंसीज है, कौन सा ट्रेड में कितने वैकेंसीज है वो भी यहाँ पे आपको दिया गया है। तो पूरा डिटेल्स चेकआउट कर लीजिएगा। उसके साथ एग्जाम कैसे होगा, किस किस स्टेट में कैसे एग्जाम होगा उसके बारे में भी यहाँ पे दिया गया है। आप जाकर नोटिफिकेशन में ध्यान से देख लेना, पूरा डिटेल्स आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन देखने के बाद आपको क्या करना होगा, आपको फॉर्म को फिलअप करना होगा, वो भी ऑनलाइन फॉर्म फिलअप है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, अप्लाई ऑनलाइन में क्लिक करना होगा।
अप्लाई यहाँ पे ऑनलाइन में क्लिक करेंगे तो इस पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको पहले नोटिफिकेशन का जो डेट है और नोटिफिकेशन का जो नंबर है उसको आप देख लीजिए 11/9/2021। इस डेट में, इस डेट में यहाँ पे देखिए दिया गया है 11/9/2021। इस डेट में आपको ढूंढना होगा। वो डेट में आपको यहाँ पे देखिए बहुत सा नोटिफिकेशन दिया गया है। तो यहाँ पे जो डेट दिया गया है ट्वेंटी, इलेवन नाइन, यहाँ पे 11/9/2021 आपको ढूंढना होगा और उसके बाद वहाँ पे अप्लाई करना होगा। तो सिंपल स्टेप है, आप खुद ही जाकर अप्लाई कर सकते हैं। आप, आप अप्लाई करिए और कुछ भी क्वेश्चन तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको जरूर रिप्लाई दूंगा। तो आशा करता हूँ पूरे डिटेल्स आपको जानकारी मिल चुका होगा। तो जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ आपको डेली बेसिस जीके जीआई का नॉलेज चाहिए तो इस चैनल में जाकर ज्वाइन हो जाइए। यहाँ पे आपको लिंक जो दिया गया है ना, इस लिंक में जाकर क्लिक करिए और आपको जीके जीआई का पेज ओपन हो जाएगा। आ, वो भी टोटली यूट्यूब वीडियो है, तो आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट जॉब लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।